Everyone welcome to my channel chalo learn karte hai. तो friends आज मैं शेयर कर रही हूँ टू दो हज़ार बीस से इक्कीस के लिए Syllabus ukg की ओके तो फिर देखिए ukg में क्या पढ़ाया जाएगा आगे 2021 में। जैसे पहले अल्फ़ाबेट्स ए टू जेड ये देखिए कर्सिव राइटिंग तो स्टार्ट हो ही जाता है कहीं कहीं किसी स्कूल में एल के जी में ही स्टार्ट कर दिया जाता है। कहीं ukg में स्टार्ट किया जाता है। तो अगर आपके बच्चे को एल के जी में स्टार्ट नहीं किया गया है तो ukg में तो ज़रूर स्टार्ट हो जाएगा। तो कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर दोनों ही ए टू जेड उन्हें कंप्लीट करने हैं और फिर एल के जी में उन्होंने सीख लिया है तो रिवीजन तो होगा ही। ठीक है, अल्फ़ाबेट सिखाए जाते हैं। फिर है फोनिक साउंड्स, जैसे ए अ, ए को अ पढ़ते, बी को ब पढ़ते, सी को क पढ़ते हैं, या फिर ए को apple, A P P L E apple, ऐसे इस तरह से सिखाए जाते हैं। तो फोनिक साउंड की हेल्प से बच्चे रीडिंग डालना सीखते हैं, पढ़ना सीखते हैं कि कैसे रीडिंग डाला जाए। तो ये बहुत ज़रूरी है। तो ये करवाया जाता है बच्चों को ukg में। फिर फिर वोवेल्स पढ़ाए जाते हैं, आर्टिकल्स नहीं, पहले वोवेल्स एंड कॉन्सोनेंट्स पढ़ाए जाते हैं। बच्चों को बताया जाता है कि ए ई आई ओ यू ये वोवेल्स होते हैं, वोवेल्स होते हैं पाँच, और बाकी जितने भी बच्चे वो कॉन्सोनेंट्स में आते हैं। तो वोवेल्स की जानकारी उन्हें दी जाती है ukg में। फिर वोवेल्स वर्ड समझाए जाते हैं, जैसे कि कैन हो गया, फैन हो गया, मतलब ये वोवेल्स वर्ड्स हो गए, ओके। इस तरह से जैसे ई है तो B E T bat, okay, B E T bat हो गया, पी ई टी पैट हो गया। तो ये वोवेल्स वर्ड्स सिखलाए जाते हैं उन्हें। तो इस तरह से वोवेल्स वर्ड्स। फिर उसके बाद आता है आर्टिकल्स। आर्टिकल्स में ए और एन, यानी कि जब वोवेल्स पढ़ा दिया जाता है बच्चों को, वोवेल्स की जानकारी दे दी जाती है कि वोवेल्स होते हैं पांच, तो जिस वर्ड्स के पहले वोवेल्स होते हैं वहां पर एन का यूज किया जाता है और कॉन्सोनेंट्स के पहले ए का यूज किया जाता है। जैसे an apple, okay, an apple, क्योंकि ए वोवेल है इसलिए यहाँ पर एन लग गया। और हम बोल सकते हैं अ गोट, एक बकरी, तो यहाँ जी कॉन्सोनेंट्स इसलिए ए लगा, एन नहीं लगा, तो इसलिए एक एप्पल तो एन एप्पल, एक बकरी तो एक गोट, ठीक है। इस तरह से आर्टिकल्स की जानकारी उन्हें दी जाती है कि आर्टिकल्स कहाँ लगाना है, एन कहाँ लगाना है, ए कहाँ लगाना है। फिर आता है this that and this those. This that and this those का कॉन्सेप्ट उन्हें क्लियर कराया जाता है। अगर कोई वस्तु पास में है तो उसके लिए दिस का यूज़ करेंगे, अगर कोई वस्तु दूर है और सिंगुलर है तो उसके लिए दैट का यूज़ करेंगे। जैसे this is a ball, ball अगर दूर है तो दैट इज अ बॉल। उसी तरह दिस का यूज़ किया जाता है अगर कोई पास में है और बहुत सारी चीज़ें, जैसे बॉल है तो बहुत सारी बॉल है तो बॉल्स, तो दीज आर बॉल्स, बॉल्स जो है पास में यानी प्लूरल, दिस का प्लूरल दीज हो जाता है। और वही बहुत सारी वस्तुएं यानी कि बहुत सारे बॉल ही अगर दूर रखे हुए हैं तो दोज आर बॉल्स, ठीक है। तो इसके लिए प्लूरल का यूज किया जाता है। प्लूरल जब, प्लूरल जब हो तब दोज का यूज करते हैं, यानी दैट के लिए दोज का यूज़ मतलब दैट की जगह पर दोज का यूज़ किया जाता है, जहाँ प्लूरल बहुत सारी चीज़ें जब दूर रखी जाती हैं तब, ठीक है। इस तरह से उन्हें कॉन्सेप्ट क्लियर कराया जाता है। फिर रेमिंग वर्ड्स आते हैं, जैसे रेमिंग वर्ड्स में जैसे फ़ैन, कैन, मतलब टू लेटर्स जो लास्ट के होते हैं वो मिलने चाहिए, तो रेमिंग वर्ड्स में आ जाते हैं। गोट, इस तरह से गोट, बोट, ठीक है, एटी एटी मिल रहा है, इस तरह से उन रेमिंग वर्ड्स सिखलाए जाते हैं। फिर एक्शन वर्ड्स आता है। एक्शन वर्ड्स में जैसे कि प्लेइंग, सिंगिंग, डांसिंग, जो कि जिसमें एक्शन होता है वो वर्ड्स उन्हें सिखाए जाते हैं और याद कराए जाते हैं एक्शन वर्ड्स में, तो ये उन्हें पढ़ाया जाता है। फिर अपोजिट वर्ड्स आता है, जैसे अप का डाउन हो गया, डे का नाइट हो गया, फिर क्राई का लाफ हो गया, इस तरह से अपोजिट वर्ड्स उन्हें याद कराए जाते हैं। फिर है ordinary position. Ordinary position means first हो गया, सेकंड, थर्ड, इस तरह से जो ऑर्डिनरी इसे ही कहते हैं, ठीक है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, इस तरह से ऑर्डिनरी पोजीशन उन्हें याद कराए जाते हैं, ठीक है। इस तरह से टू को सेकंड कहते हैं, वन को फर्स्ट कहते हैं। फिर कॉन्सेप्ट ऑफ उन्हें in on under, in on under का जो उन्हें कॉन्सेप्ट है वो क्लियर कराया जाता है। जैसे अगर ये पेन कॉपी के ऊपर है तो this pen is on the copy हो जाएगा, this pen is on the copy. यही पेन अगर हमने बॉक्स के अंदर रख दिया तो this pen is in the box हो जाएगा। और कोई वस्तु बॉक्स जैसे ऊपर है और उसके नीचे रख दिया तो अंडर द बॉक्स. इस तरह से कॉन्सेप्ट क्लियर कर, कराया जाता है इन ऑन और अंडर का। फिर रीडिंग कराई जाती है उन्हें, रीडिंग में वर्ड्स दिए जाते हैं। इसके लिए तो सबसे पहले तो फोनिक साउंड उन्हें पढ़ा दिया जाता है, जैसे ए फॉर अ, बी फॉर ब, जैसा कि मैंने पहले बताया था। उसके बाद फिर छोटे-छोटे वर्ड्स दिए जाते हैं रीडिंग के लिए। फिर सेंटेंसेस दिए जाते हैं छोटे-छोटे रीडिंग के लिए, ये हो गया। फिर स्टोरी टेलिंग होती है, स्टोरी पढ़ करके मैम बताती है, उसका कॉन्सेप्ट क्लियर करती है, फिर उन्हें पढ़ना होता है, तो ये रीडिंग में कराया जाता है। फिर कन्वर्सेशन होता है, जैसे माय नेम इज़ जो भी नाम है, फिर आई लिव इन जिस भी सिटी में रहते हैं, तो इस तरह से। फिर I am in class U K G, ठीक है, इस तरह से कन्वर्सेशन उन्हें कराया जाता है। और पोएम उन्हें याद कराया जाता है, जो भी पोएम उनके Syllabus में रहते हैं। तो ये था ukg का Syllabus friends. आई होप आपको हेल्प मिलेगी। हेल्प मिलेगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। और मैंने सारे जो भी चैप्टर उठे उसे मैंने टच कर दिया है, आपको बता भी दिया है कौन सी चीज़ें कैसे पढ़ाई जाती हैं। डीपली थोड़ा सा समझा दिया है मैंने, केवल Syllabus ही नहीं बताया है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और फिर प्लेलिस्ट में जितने मैंने वीडियो शेयर किए हैं उतने भी ज़रूर वॉच करना, जिस भी क्लास में आपके बच्चे पढ़ते हो। ओके फिर thank you, thanks for watching.